नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से MJT Education में। तो दोस्तों आज हमारा जो सेशन है, इस सेशन का नाम है biology booster. इस सेशन का नाम दोस्तों इसलिए biology booster रखा गया है क्योंकि बायोलॉजी के कुछ ऐसे चैप्टर हो जाते हैं जो कि बहुत कंफ्यूजन करते हैं और एग्जाम में भी आते हैं। तो दोस्तों हम ऐसे ही चैप्टर को पकड़ेंगे जो ज्यादा से ज्यादा कंफ्यूजन करते हैं और एग्जाम में आते हैं। तो आज का चैप्टर हमारा दोस्तों पादप जगत का वर्गीकरण कैसे किया जाता है और यहाँ से थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, फिर इसके बाद संवहनीय ऊतक किसमें पाया जाता है, किसमें पत्तियां पाई जाती है, किसमें फूल पाए जाते हैं, तमाम कंफ्यूजन यहाँ से दोस्तों बनते रहते हैं। तो ऑनलाइन दुनिया में दोस्तों अगर आप लोग स्टडी कर रहे हैं तो आज तक आप लोग हजारों वीडियो देखते आए होंगे, लेकिन 20 से 25 मिनट का ये वीडियो शायद बनने वाला है दोस्तों, तो इसको भी आप जरूर देख करके जाइएगा। आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि कैसे पादप जगत का वर्गीकरण किया गया है और आराम से आपको याद होता भी चला जाएगा दोस्तों। तो चलिए आते हैं दोस्तों, ये पादप जगत है, पौधों का ये संसार है। यहाँ पर किसी में फूल पाया जाएगा, किसी में केवल और केवल पत्तियां पाई जाएंगी, किसी में फूल रहेगा, किसी में दोस्तों पत्तियां भी नहीं रहेंगी, केवल और केवल उसमें जड़ भी नहीं रहेगा, पत्ती भी नहीं रहेगा, तब भी हम उसको पौधा ही बोलते हैं दोस्तों। तो ऐसे ही दोस्तों पौधों का वर्गीकरण किया गया है। आइएगा हम लोग जान लेते हैं पादप जगत वर्गीकरण के बारे में, क्यों किया गया है दोस्तों पादप जगत वर्गीकरण। आपको पता लग गया होगा, किसी में फूल पाए जाते हैं, किसी में फूल नहीं पाए जाते हैं। फिर उसके बाद जिसमें फूल नहीं पाए जाते हैं उसमें किसी में पत्तियां भी नहीं पाई जाती हैं दोस्तों। तो इस, इस हिसाब से दोस्तों पौधों का वर्गीकरण किया गया है। आइए बढ़ चलते हैं आगे दोस्तों। पहली बात, पादप जगत के वर्गीकरण में जिसमें दोस्तों फूल नहीं पाया जाता है उसको बोल दिया गया है अपुष्पोद्भिक, और जिसमें फूल पाया जाता है उसको बोल दिया गया है पुष्पोद्भिक। दोस्तों इसका इंग्लिश में नाम याद रखेंगे, जिसमें फूल नहीं पाया जाएगा क्रिप्टोगेमी बोला जाएगा, जिसमें फूल पाया जाएगा उसको फेनरोगेमी बोला जाएगा दोस्तों। अब समस्या ये आई कि दोस्तों जिसमें फूल नहीं पाए जा रहे थे, यानी जो अपुष्पोद्भिक थे, उसमें कुछ ऐसे पौधे थे जिसमें पत्तियां भी नहीं पाई जा रही थी दोस्तों। तो ऐसे ही इसको फिर से बांट दिया गया, जिसमें दोस्तों थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा के आधार पर जिसमें पत्तियां पाई जाती हैं, जिसमें नहीं पाई जाती हैं। आइए पहले इसका हम लोग निपटारा कर देते हैं क्रिप्टोगेमी के बारे में। तो दोस्तों थैलोफाइटा उसको बोला गया जिसमें ना तो पत्ती पाई जाए, ना तो जड़ पाई जाए, ना ही तना पाई जाए दोस्तों, और ना ही संवहनीय ऊतक पाया जाए, जो कि जाइलम फ्लोएम होते हैं दोस्तों। संवहनीय ऊतक वह ऐसे ऊतक होते हैं जो पौधों में जल और भोजन का वहन करते हैं, जल और भोजन को, ऊर्जा को इस तरफ से उस तरफ ले जाते हैं। तो दोस्तों उसमें कुछ भी नहीं था, इसको बोला गया थैलोफाइटा। अब थैलोफाइटा में कौन-कौन से पौधे आते हैं अभी हम लोग एग्जाम, एग्जाम्पल देख लेते हैं।
बात आती है दोस्तों ब्रायोफाइटा में, क्या इसको ब्रायोफाइटा क्यों बोला गया? ब्रायोफाइटा में दोस्तों क्या होता है, इसमें पत्ती और तना तो पाया जा रहा है लेकिन संवहनी ऊतक नहीं पाया जा रहा है दोस्तों। मतलब उसमें भोजन और जल पहुंचाने का जो ऊतक होता है उसमें ये नहीं पाया जा रहा है। पत्ती और तना पाया जा रहा है, अविकसित दोस्तों, पत्ती और तना इसका अविकसित है, छोटे-छोटे रहते हैं। अब दोस्तों तीसरा जो है टेरिडोफाइटा में विभाजित कर दिया गया, जिसमें जड़ और पत्ती तना भी पाया जाएगा, संवहनी ऊतक पाया जाएगा, लेकिन इसमें फूल नहीं होगा दोस्तों, इसीलिए इसको क्रिप्टोगेमी में रखा गया है दोस्तों। तो चलिए पहले हम लोग क्रिप्टोगेमी के बारे में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बारे में जान लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग फेनरोगेमी के बारे में जो भी बांटा गया है इसके बारे में चर्चा करेंगे, एक बीजपत्री, दो बीजपत्री, इस प्रकार के पौधों के बारे में। आइए एग्जाम्पल देखते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। सबसे पहले थैलोफाइटा किनको कहा जाता है, हमने बता दिया, ना तो उसमें जड़ और पत्ती पाया जाएगा, ना ही तना पाया जाएगा दोस्तों, ना ही संवहनी ऊतक पाया जाएगा, इसको बोला जाता है थैलोफाइटा। और ये सबसे बड़ा जगत है दोस्तों, पादप जगत का सबसे बड़ा जगत है दोस्तों थैलोफाइटा। सबसे बड़ा जगत कौन सा है दोस्तों? थैलोफाइटा सबसे बड़ा जगत हो जाएगा। अब इसके कुछ एग्जाम्पल होते हैं, कौन-कौन से ऐसे पादप हैं, कौन-कौन से ऐसे पौधे हैं जो थैलोफाइटा में रखे गए हैं। दोस्तों शैवाल को देख लीजिए, क्या इसमें कहीं पर पत्ती आपको दिख रहा है क्या? जो शैवाल होते हैं जहां पर पानी और स्थल दोनों का जो स्थान होता है वहीं पर दोस्तों पाया जाता है शैवाल। शैवाल में ना तो आपको पत्ती मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा दोस्तों। ये हो गया थैलोफाइटा। यहाँ पर आपको ये पत्ती नहीं दिखाई दे रही है, ये दोस्तों कवक के ऊपर शैवाल है, ये पत्तियां उत्तियां उसमें कुछ नहीं है, इसको बोला जाता है लाइकेन दोस्तों। अभी लाइकेन के बारे में हम लोग जानते हैं, पहले एग्जाम्पल देख लीजिए। यहां पर आपको कवक दिख रहा है, कवक में भी आपको पत्ती नहीं दिखेगी, जड़ नहीं दिखेगा, तना नहीं दिखेगा दोस्तों। ये सब कवक, शैवाल, लाइकेन और चौथा दोस्तों जीवाणु, ये सब किसमें रखे गए हैं? ये सब थैलोफाइटा में रखे गए हैं। अब जान लेते हैं लाइकेन के बारे में, यहां से क्वेश्चन बनता है दोस्तों। लाइकेन पर पत्ती नहीं पाई जाती है दोस्तों, ये जो हरा हरा दिख रहा है यह शैवाल है और यह शैवाल कवक के ऊपर बैठा हुआ है। तो कवक जो होता है दोस्तों यह ऊर्जा लेता है, ऊर्जा बनाता है शैवाल प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। तो यह कवक इसको स्थान देता है और शैवाल इसको ऊर्जा देता है। एक दूसरे से दोस्तों ये आपस में सहजीवी होते हैं, यानी एक दूसरे के सहारे ही जीते हैं, इसीलिए लाइकेन को सहजीवी कहा जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा सहजीवी किसे कहा जाता है दोस्तों? लाइकेन पौधे को सहजीवी कहा जाता है और लाइकेन से ही दोस्तों लिटमस का निर्माण किया जाता है। लाइकेन से किसका निर्माण किया जाता है? लिटमस का निर्माण किया जाता है, जो केमिस्ट्री में पढ़ा जाता है वही लिटमस। आइए और एग्जाम्पल दोस्तों, ये हो गया थैलोफाइटा पूरा हो गया है, यहां से क्वेश्चन अब नहीं बनेगा। अब हम लोग ब्रायोफाइटा के बारे में बात करते हैं। ब्रायोफाइटा क्या होता है हमने बता ही दिया है कि जिसमें दोस्तों क्या पाया जाए, जिसमें पत्तियां तो पाई जाएं, तना तो पाया जाए लेकिन अविकसित पाया जाए, ज्यादा साफ ना दिखे दोस्तों, अविकसित पत्तियां देखिए विकसित नहीं है इसकी पत्ती, इसकी भी पत्ती दोस्तों जो काई आपको दिख रहा है, काई यानी मांस दोस्तों जो होता है, इसकी भी पत्ती आपको विकसित नहीं दिखेगी और यहाँ पर आपको इसकी भी पत्ती विकसित नहीं दिखेगी। तो जो पत्तियां विकसित नहीं होती हैं, तना भी विकसित नहीं होता है, लेकिन केवल और केवल इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें संवहनी ऊतक भी नहीं पाया जाता है, केवल और केवल हरा आपको दिखेगा। तो ये क्या होगा, ब्रायोफाइटा होगा दोस्तों। और ब्रायोफाइटा इसको बोला जाता है दोस्तों उभयचर प्राणी, ये उभयचर पादप जगत के हैं। इसको क्या बोला जाता है, ये उभयचर दोस्तों पादप जगत है ब्रायोफाइटा। ये आपसे क्वेश्चन पूछता है। अब इसके एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों काई हो गया। ये काई में दोस्तों आपने देखा होगा जहां पर पानी होता है, कहीं पर भी जहां पर नलका होता है, घरों या फिर कह सकते हैं कि बाहर कहीं पर भी पानी होता है, नाली में भी ये सब जम जाते हैं ये काई, जहां पर पानी हो और दोस्तों स्थल भी हो, इसीलिए उसको उभयचर बोला जा रहा है। यहाँ पर भी दोस्तों आप देख रहे हैं, ये भी क्या है, नीचे दोस्तों थोड़ा सा पानी है और थोड़ा सा और थल भी है, तो ये भी क्या हो गया, ये भी है दोस्तों ब्रायोफाइटा का एक पौधा है। नाम आप याद रखेंगे तीनों का दोस्तों, एक तो काई हो गया, एक तो हार्न वार्टस हो गया, एक तो लीवर वार्टस हो गया। तो यही एग्जाम्पल आपसे पूछा जाता है ब्रायोफाइटा का, लीवर वार्टस, हार्न वार्टस और मास। ये हो गया दोस्तों क्या, ब्रायोफाइटा का। यहां से और ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनेगा, सबका एग्जाम्पल दोस्तों आप लोग याद रखेंगे। टेरिडोफाइटा की अब हम लोग बात, बात करेंगे। टेरिडोफाइटा ऐसा दोस्तों पादप जगत है जिसमें तो पत्तियां भी पाई जाती पाई जाएगी, पूरा विकसित पत्तियां, विकसित तना और दोस्तों संवहनी ऊतक भी पाया जाएगा। लेकिन इसमें क्या होगा दोस्तों, इसमें केवल फूल नहीं होगा और बीज नहीं होगा बस। इसमें क्या होगा दोस्तों, एग्जाम्पल आपको केवल याद रखना है। एक तो फर्न हो गया दोस्तों, ये आपको पूरा विकसित पत्ती दिखेगा, विकसित तना भी दिखेगा, और एग्जाम्पल क्या हो गया, फर्न हो गया। एक दोस्तों ऐसा ही हॉर्सटेल हो गया, ये हॉर्सटेल और फर्न दो एग्जाम्पल आपको याद रखना है किसके बारे में, टेरिडोफाइटा के बारे में। एक क्वेश्चन और यहां से बन जाता है दोस्तों, इसको बोला जाता है सरीसृप, पादप जगत का सरीसृप वर्ग बोला जाता है दोस्तों। इसको क्या बोला जाता है, पादप जगत का सरीसृप बोला जाता है। यह केवल और केवल स्थल पर पाए जाते हैं। यह केवल और केवल कहां पर दोस्तों, स्थल पर पाए जाते हैं। आपको एग्जाम्पल याद रखना है, फर्न और दोस्तों हार्स्टेल, ये हो गए टेरिडोफाइटा के एग्जाम्पल हो गए। चलिए आइए अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों फेनेरोगेमी के बारे में, जिसमें फूल पाए जाते हैं। अब दोस्तों एक समस्या और आ गई कि फूल तो पाए जाते हैं लेकिन उसमें बीज कहां पर पाया जाता है, बीज अंदर फल के पाया जाता है कि फल के बाहर पाया जा रहा है, इसके आधार पर बांट दिया गया दोस्तों। एक होता है आवृत बीजी, एक होता है अनावृत बीजी।
आवृत बीजी दोस्तों वो होता है जो अंदर पाया जाता है दोस्तों। आवृत बीजी वह होता है जो बीज फल के अंदर पाया जाए, और अनावृत बीजी यानी नग्न बीजी जो होता है वह दोस्तों बीज उसका फल के बाहर पाया जाता है। और इसी को इंग्लिश में बोला जाता है, इंग्लिश ही पूछा जाता है इसका, जो अंदर पाया जाएगा उसको बोलेंगे दोस्तों एंजियोस्पर्म। आ से अंदर, आ से एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म मतलब अंदर हो गया, यानी बीज उसका अंदर पाया जाएगा। जैसे अमरूद हो गया, संतरा हो गया, सेब, आम, इन सभी के बीज अंदर ही पाए जाते हैं फल के। लेकिन ये दोस्तों जो होते हैं नग्न बीजी होते हैं। ये कौन-कौन से ऐसे पौधे हैं जिनके बीज फल के बाहर पाए जाते हैं दोस्तों? तो याद रखिएगा, साइकस हो गया, सिकोया हो गया, चीड़ का पेड़ हो गया। तीन एग्जाम्पल आपको जिम्नोस्पर्म के बारे में याद रखना है जिसके बीज दोस्तों बाहर पाए जाते हैं। चलिए देख लेते हैं जिम्नोस्पर्म का। पहले बात तो एग्जाम्पल आपको रटा होना चाहिए। साइकस हो गया, सिकोया हो गया दोस्तों, और तीसरा हो गया चीड़ का पेड़ दोस्तों। आइए देख लेते हैं। सिकोया आप देख ही रहे हैं, इसमें आपको बीज बाहर बाहर ही मिलेगा, फूल नहीं मिलता है दोस्तों, याद रखिएगा। जो यहाँ पर जिम्नोस्पर्म होते हैं यह एक अपवाद है, इसको श्रेणी में रखा गया है दोस्तों, पुष्पोद्भिक श्रेणी में रखा गया है ये जिम्नोस्पर्म को, लेकिन इसमें फूल नहीं पाया जाता, केवल बीज ही पाया जाता है दोस्तों, इसमें पुष्प नहीं पाया जाता, याद रखिएगा, पुष्प नहीं पाया जाता, केवल और केवल बीज पाया जाता है, केवल और केवल बीज पाया जाता है जिम्नोस्पर्म में। चीड़ का पेड़ हो गया, केवल और केवल बीज पाया जाएगा। ये दोस्तों साइकस हो गया, साइकस में केवल और केवल बीज पाया जाएगा। ये सिकोया हो गया, सबसे लंबा पौधा विश्व का सिकोया होता है दोस्तों, अब याद रखिएगा। ये जो साइकस है, साइकस से एक क्वेश्चन बनता है कि जीवित जीवाश्म किस पौधे को कहा जाता है, तो याद रखेंगे दोस्तों जीवित जीवाश्म ऐसे पौधे होते हैं, मतलब जीवित जीवाश्म का मतलब यही हो गया, जीवाश्म मतलब हो गया कि बचा हुआ शेष, जीव का बचा हुआ शेष, मरा हुआ शेष। यहां से दोस्तों एक क्वेश्चन बनता है जीवित जीवाश्म के बारे में कि कौन से पौधे को जीवित जीवाश्म कहा जाता है। तो याद रखेंगे जो साइकस का पौधा होता है उसका आधा भाग दोस्तों मरा हुआ होता है, यानी सूख गया होता है, और आधा भाग उसका हरा भरा रहता है, यानी जीवित रहता है। तो जीवाश्म का मतलब यही हुआ, जीव का अवशेष मतलब जीवाश्म। तो जीवाश्म तो है लेकिन जीवित भी है, कौन दोस्तों? यही साइकस। तो साइकस को क्या कहा जाता है? जीवित जीवाश्म भी कहा जाता है, और साइकस से साबूदाना भी प्राप्त किया जाता है। ये आपसे पूछा जाता है साबूदाना किससे प्राप्त किया जाता है, तो बताएंगे दोस्तों साबूदाना साइकस से प्राप्त किया जाता है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो ये तीनों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, चीड़ का पेड़ और दोस्तों सिकोया हो गया और साइकस हो गया।
चलिएगा अगली बात हम लोग दोस्तों कर लेते हैं। अब हमको आगे क्या पढ़ना है, एंजियोस्पर्म के बारे में, जिसके बीज अंदर होंगे, जिसके बीज बाहर होंगे दोस्तों उसको बोल देंगे जिम्नोस्पर्म, और जिसके बीज अंदर होंगे उसको बोल देंगे एंजियोस्पर्म। ये हो गया आपका एंजियोस्पर्म। यहाँ पर आपको बीज दिख रहा है अंदर, नींबू का बीज है अंदर दिख रहा है, यहाँ पर पपीता का बीज है दोस्तों फल के अंदर दिख रहा है, यहाँ पर सेब है, सेब का बीज भी अंदर दिख रहा है। ये क्या हो गया, एंजियोस्पर्म हो गया। अब इसको भी बांट दिया गया है दोस्तों दो प्रकार में, एंजियोस्पर्म को भी दो प्रकार में बांट दिया गया है। एक तो दोस्तों एक बीजपत्री, एक तो दो बीजपत्री। एक बीजपत्री का मतलब क्या है और दो बीजपत्री का मतलब क्या है दोस्तों? जब भी आप लोग चना खाते होंगे, उसको तोड़ते होंगे तो उसमें दो दाल निकलता होगा, दो दालें निकलती होंगी दोस्तों। जो दालें निकलती हैं दोस्तों उसी को हम लोग बीज पत्र बोलते हैं। तो चना में क्या होता है, दो बीज पत्र पाया जाता है, मूंगफली में दो बीज पत्र, मटर में दो बीज पत्र, जितने भी प्रकार के दालें होती हैं सभी में दो बीज पत्र पाए जाते हैं। और जिसमें एक ही बीज पत्र पाया जाए उसको हम लोग एक बीज पत्री बोलते हैं। जैसे दोस्तों धान, धान को आप तोड़ेंगे तो दो बीज पत्र नहीं मिलेगा, गेहूं को आप तोड़ेंगे तो दो बीज पत्र नहीं मिलेगा दोस्तों। और यही बीज पत्र क्या करते हैं, यही ऊर्जा देते हैं। जब पौधे अपना विकास करते हैं तो विकास करते समय यही बीज पत्र पौधों को ऊर्जा देते हैं। तो आइए, यह एग्जाम्पल पूछा जाता है कि कौन सा एक बीजपत्री है, कौन सा दो बीजपत्री है, इसके बारे में हम लोग जरूर जानेंगे क्योंकि यहाँ से पूछा जाता है। सबसे पहली बात, हम लोग एक बीजपत्री दो बीजपत्री का पहचान कैसे करें, आइए इसकी पहचान हम लोग कर लेते हैं कि ये, ये दोस्तों है एक बीजपत्री वाला और ये वाला साइड का है दो बीजपत्री वाला। एक बीजपत्री में क्या होगा, बीजपत्र एक ही पाया जाएगा और इसमें दो बीजपत्र पाया जाएगा, एक हो गया दो हो गया। ये तो आसान एग्जाम्पल है दोस्तों। एक बीजपत्री की जो जड़ होते हैं वो रेशेदार होते हैं, रेशेदार होते हैं, रेशेदार होते हैं। और ये दोस्तों रेशेदार नहीं होते, मतलब इसमें कुछ ना कुछ लकड़ियां पाई जाती हैं, सीधा सीधा इनके जड़ पाए जाते हैं। और इनके जो एक बीजपत्री होते हैं, इनकी पत्तियां दोस्तों सीधी होती हैं, पैरेलल एकदम यहाँ पर समांतर रेखाएं होती हैं। और इसमें जो द्विबीजपत्री है, इनकी पत्तियां दोस्तों इस तरीके से होती हैं, पैरेलल नहीं होती हैं, एक कटान उधर तो वो एक कटान उधर होता है। इस तरीके से पत्तियों से आप विभाजित कर सकते हैं। तो इससे आप पहचान सकते हैं कौन एक बीजपत्री है, कौन दो बीजपत्री है। हालांकि आपको ये सब अगर समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तो आप दो तीन पौधों के नाम, चार पौधों के नाम याद रख लीजिए जो एग्जाम में पूछा जाता है। देखिएगा दोस्तों, एक बीजपत्री कौन कौन से हो जाएंगे, धान हो गया, गेहूं हो गया, जौ हो गया, बाजरा हो गया। धान, गेहूं, जौ, बाजरा एक बार में, धान, गेहूं, जौ, बाजरा। उसके बाद आलू, गन्ना, मक्का, आलू, गन्ना, मक्का, ये सब क्या है, एक बीजपत्री है। हल्दी, अदरक और बांस हो गया। यहाँ पर आप लोग दोस्तों लहसुन और प्याज भी लिख लेंगे। लहसुन हो गया, और क्या हो गया, प्याज भी हो गया। लहसुन प्याज भी क्या है, एक बीजपत्री है, लहसुन और प्याज हो गया, लहसुन प्याज। द्विबीजपत्री के बारे में जानेंगे दोस्तों। द्विबीजपत्री चना, मटर, अरहर सभी दालें हो गए द्विबीजपत्री। मूली के बारे में, सरसों के बारे में, सूरजमुखी के बारे में याद रखिएगा, ये एग्जाम्पल पूछा जाता है। मूली, सरसों, सूरजमुखी का पेड़, ये मूली का पेड़ हो, सरसों हो या फिर सूरजमुखी हो, यह द्विबीजपत्री होते हैं। आपको दिखेगा नहीं सरसों तोड़ने पर दो बीज उसका नहीं दिखेगा, दो बीज पत्र, लेकिन होता है क्या होता है, द्विबीजपत्री मूली, सरसों, सूरजमुखी। और एक बीजपत्री में और याद रखेंगे दोस्तों, सुपारी के बारे में और नारियल के, खजूर के बारे में। सुपारी, नारियल, खजूर दोनों, सुपारी, नारियल, खजूर, इसमें एक बीज पत्र ही पाया जाता है, ये इसमें चला जाएगा। याद रखिएगा, एग्जाम्पल पूछे जाते हैं दोस्तों। तो आशा है आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। तो ये सब था दोस्तों पादप जगत का जितने भी वर्गीकरण था। यहाँ पर जो आपने कवक, शैवाल देखा और फिर लाइकन के बारे में देखा और फिर दोस्तों जीवाणु के बारे में देखा, इन सब का अलग अलग चैप्टर होता है। तो आप शैवाल के बारे में अलग पढ़ेंगे एक चैप्टर में, फिर कवक के बारे में, फिर दोस्तों जीवाणु के बारे में, तो वो अलग चैप्टर हो जाता है। हमने यहाँ पर केवल और केवल पादप जगत के वर्गीकरण के बारे में ही जाना, किस प्रकार से वर्गीकरण किया गया है। आइए एक बार फटाफट से रिवीजन मार लेते हैं, जल्दी से रिवीजन मार लेंगे दोस्तों। पहली बात तो पादप जगत में वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया दोस्तों, जिसमें फूल पाए जाते हैं, जिसमें फूल नहीं पाए जाते हैं, जिसमें फूल जा, पाए जाते हैं फेनरोगेमी, फेनरोगेमी हो गया, नहीं पाए जाते क्रिप्टोगेमी। दोस्तों ये इंग्लिश ही आपको याद रखना है, इसको भूल जाएगी, ये आपको नहीं देगा एग्जाम में। अब जिसमें फूल नहीं पाए जाते हैं कौन कौन से हो गए, थैलेफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। जिसमें पत्तियां पाई जाती हैं दोस्तों उसको बोला जाएगा ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। जिसमें कुछ भी ना पाया जाए, ना तो पत्ती पाया जाए, ना जड़ पाया जाए, ना संवहनी ऊतक पाया जाए, उसको थैलोफाइटा बोल देंगे। और पत्ती पाया जाए केवल और केवल संवहनी ऊतक ना पाया जाए तो उसको बोलेंगे ब्रायोफाइटा। ये उभयचर हो गया दोस्तों, और ये सरीसृप हो गया, और ये सबसे बड़ा जगत हो गया पादप जगत का थैलोफाइटा। यहाँ से आपने रिविजन कर लिया। तो इस प्रकार से आप लोग दोस्तों यहाँ पर इसका एग्जाम्पल आप लोग याद रख लेंगे। लाइकिन हो गया, कवक हो गया, शैवाल हो गया थैलोफाइटा का। फिर एग्जाम्पल आप लोग ब्रायोफाइटा का याद रख लेंगे, लीवर वार्टस, हार्न वार्टस और यहाँ पर काई, ये सब ब्रायोफाइटा हो गया, उभयचर हो गया। यहां से इसका रिवीजन हो गया। एक रिवीजन टेरिडोफाइटा का मार लेते हैं। फर्न का एग्जाम्पल बहुत पूछा जाता है, फर्न चला जाएगा दोस्तों टेरिडोफाइटा में। और यहाँ हॉर्सटेल एक पौधा होता है, हॉर्सटेल भी चला जाएगा टेरिडोफाइटा में। इसको पादप जगत का पादप जगत का सरीसृप बोला जाता है। ये हो गया दोस्तों। ये सब नग्नबीजी के बारे में याद रखिएगा। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के बारे में ये तो आसान ही हो जाएगा। एक बीजपत्री, दो बीजपत्री, मोनोकोट बोलते हैं इसको इंग्लिश में, इसको डाइकोट बोलते हैं।
तो याद रखिएगा जिम्नोस्पर्म बहुत पूछा जाता है, साइकस हो गया, सिकोया हो गया, चीड़ का पेड़ हो गया, तीन एग्जाम्पल आपसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों आशा है आपको उस वीडियो समझ में आया है। अगर समझ में आया हो तो एक बार ईमानदारी से अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। और कोई भी डाउट आता है, कोई भी दोस्तों कंफ्यूजन होता है तो फटाफट से आप कमेंट कर दीजिएगा, उसका हम रिप्लाई आपके पास जरूर करेंगे कि क्या आपको करना चाहिए, आपको कौन सा वीडियो चाहिए, इसके बारे में हम दोस्तों हमको जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, फिर से आपके लिए ऐसे ही जुनून के साथ एक वीडियो लाएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।